Israeli film maker nadav lapid ने द कश्मीर फाइल्स पर फिर उठाए सवाल, माफी तो मांगी लेकिन कह दी नई बात। हिंदी फिल्म द कश्मीर फाइल्स पर जारी विवाद थमा नहीं है। इजरायली फिल्मकार नादव लापिड अपने बयान पर कायम है। अब लापिड ने एक ताजा बयान देकर फिर से द कश्मीर फाइल्स पर सवाल उठाए हैं। उनके बयान से लगता है कि फिल्म फेस्टिवल में द कश्मीर फाइल्स को किसी दबाव में शामिल किया गया था। दरअसल गोवा में तिरपनवे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में Israeli film maker nadav lapid भी शामिल हुए थे। फिल्म फेस्टिवल के जूरी प्रमुख लापिड ने मंच से ही द कश्मीर फाइल्स की निंदा की थी और उसे प्रोपेगेंडा और भद्दी फिल्म करार दिया था। इस पूरे विवाद पर लापिड ने सीएनएन न्यूज 18 से बातचीत की। इसमें नादव लापिड ने अपने बयान पर माफी मांगी। उन्होंने कहा कि उनका इरादा किसी की भी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना था, ना ही हिंसा के शिकार किसी भी व्यक्ति के परिवार वालों को चोट पहुंचाना था। दूसरी तरफ लापिड ने हॉरेट्स वेबसाइट से बात करते हुए कहा कि मुझे अच्छी तरह से पता है कि किसी प्रोपेगेंडा फिल्म को कैसे पहचानना है। खराब फिल्मों को बनाना कोई गलत काम नहीं है या कोई अपराध नहीं है, लेकिन मुझे सही से पता है कि किसी प्रोपेगेंडा फिल्म को किस तरह से पहचानना है। मुझे कश्मीर संघर्ष के बारे में सब कुछ पता नहीं है, लेकिन मुझे प्रोपेगेंडा को पहचानने के बारे में पता है। हमें पता चला है कि राजनीतिक दबाव के चलते फिल्म को फेस्टिवल की आधिकारिक प्रतियोगिता में शामिल किया गया था। एक विदेशी के रूप में जो वहां जाता है उसका दायित्व है कि आप उन चीजों को कहें जो वहां रहने वालों के लिए कहना मुश्किल हो सकता है। दरअसल गोवा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल के मंच से जूरी प्रमुख लापिड ने कश्मीर फाइल्स पर बड़ा बयान दिया था। उन्होंने फिल्म की निंदा की थी, फिल्म को प्रोपेगेंडा और भद्दी फिल्म करार दिया था। इस बयान के बाद खूब विरोध भी हुआ था। बयान पर खूब राजनीति भी हुई थी। दूसरी तरफ लापिड के बयान के बाद द कश्मीर फाइल्स फिल्म बनाने वाले vivek agnihotri ने कड़ी नाराजगी जताई थी। उन्होंने लापिड के बयान की तीखी निंदा की थी। vivek agnihotri ने कहा था कि उनकी फिल्म द कश्मीर फाइल्स का एक शॉट कोई गलत साबित कर दे तो वो फिल्में बनाना बंद कर देंगे। vivek agnihotri ने इजरायली फिल्म मेकर के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कई सारी और बातें भी कही थी। बता दें कि the Kashmir files film Kashmiri पंडितों के दर्द और संघर्ष की कहानी है। यह फिल्म साल 1990 में हुए कश्मीरी पंडितों के नरसंहार पर आधारित थी। इसमें पल्लवी जोशी, प्रकाश बेलावडी, अनुपम खेर, दर्शन कुमार, मिथुन चक्रवर्ती, पुनीत इस्सर ने अहम रोल निभाया था। कम बजट में बनी द कश्मीर फाइल्स साल 2022 की बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। इस फिल्म ने भारत में करीब 250 करोड़ रुपए कमाए थे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।